ओम श्री गणिशायनमा दोस्तों आपका हर्दिक स्वागत है ओम गर्पती समाधान यूट्यूब चैनल में दोस्तों हम आज बात करने वाले हैं तेरे मई गुरुवार आज के व्रस्चिक रासी फल के बारे में कि इस दिन इनका वेबसाय और बिजनेस कैसा रहेगा केरियर कैसा रहेगा घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी और आज के दिन इनको कौन-कौन सी साथधानिया रखनी होंगी और कौन-कौन से उपाय करने होंगे जिससे आज का दिन सांधार और सबसे पहले पहुँच सके चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या positive रहने वाला है दोस्तों व्यस्त दिन चरिया के बावजूद स्वास्त अच्छा रहेगा विवाही तंपत्यों को आज अपनी संतान की शिक्षा पर अच्छा खासा धन खर्च का ना पड़ सकता है जियां दोस्तों आज आप उर्जा से भरपूर रहेंगे आपका जिन्दा दिल और गरम जोशी से भरा विवार आपके आसपास के लोगों को खुश कर देगा आज किसी ऐसे इंसान से मिल ले की संभावना है जो आपके दिल को गहराई से चूलेगा उस लोगों को विदेश से कोई खास खबर या वेबसाइक परस्ताव मिल सकता है नए विचारों और आईडियों को जाचने का बहतरीन वक्त है आज का दिन उनमाद में गिर जाने का है क्योंकि आप अपने जीवन साती के साथ प्रेम के चरम अनुबव करेंगे आसावादी इसके जाने का आपको दुख भी होगा आपके माता पिता की सेथ चिंता और घपराट का कारण बन सकती है दोस्तों आप बात कर लेते हैं आपके नेगिटिव बातों के बारे में आज आपको अपने विरोधियों से साधान रहना होगा विरोधि पक्ष आपको हानी के बारे में अगर आपके विवसाय की बात की जाए तो विवसाय के बारे में आज कोई चिंता करने की बात नहीं है विवसाय में अधिक से अधिक लाब होगा और धन प्राप्ति का मार प्रसस्तों गा कई प्रकार की खुशिया में लेंगी और तमाम प्रकार के लाब होंग द्यार्टियों के समय विद्या ध्यान में गुजरेगा परिक्षाओं में सफलता मिलेगी दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपके यव लाइफ के बार में यदि उन रिस्तों की बात की जाए जो अलग से हैं और काफी समय से कोई बात नहीं हो पाईए तो उन रिस्तों को भूल परिवार की दोस्तों घर परिवार में खुशियों का महल रहेगा परिवार में किसी के रिस्ते की बात हो सकती है साथी कुछ नए रिस्तों की सुरवात भी हो सकती है जीवन साथी से संबंद मदूर रहेंगे किसी नए मित्र से मुलाकात होगी समाज में बात सम्मान बढ़ हो सकती है अपने आपको और धिक स्वस्त्र रखने के लिए आप नियमित योग करें ब्यायाम करें प्रानयाम करें और स्वस्त्र ही दोस्तो आज आप ये उपाई अवश्य करें श्री भगवान विश्णु जी को एक मुखी नारियल अर्पित करें और 108 बार इस मंत्र का प्राप्तो कमेंट में जे विश्णु आपसे लिखें धन्यवाद दोस्तों आपका दिन सुब और मंगल में हो